ये 400 दिन बाद सरकार रुखने वाली नहीं है अब तो 399 दिन बचे हैं मोदी का विरोध कर रहे हैं उन्होंने खंबम में एक रैली बुलाई और ये रैली बहुत जवर्जस्त हुई इस रैली में सपा प्रमुख अखलेस यादो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्बिंद केजरिवाल और पंजाब के मुख्यमंतरी भगवन सिंग मान भी पहुंचे वह कि इस्तियासिक धर्ती पर मैं आदिने के सियार साब का बहुत-बहुत धनिवाद और आभार पिकड़ करता हूं कि यहां पर इतनी बड़ी संख्या में आपने बुला करके पूरे देश को एक संदेज देने का काम किया है आज सुबह से लगातार हम लोग काम देख रहे हैं मैं सामने जहां पर बिल्डिंग में हम लोग बैठे थे ये इंटिगेटर जो आफिस बनी है कॉम्पलेक्स बना है एक ये उधारण है सरकारों के लिए कि एक जगे कैसे अधिकारी बैठ सकते हैं और जनता को तकलीव और परेशानी नहीं होगी एक ही जगे पर समस्या का सम बादान हो जाएगा ये खमम वो धरती है जिसने हमेशा इतिहास बनाने का काम किया है यहां के लोगों ने बड़ी से बड़ी हुकुमत रही होगी ताकतیں नहीं होगी उनके खिलाफ अपनी आवाज उठाने का काम किया है यहां के किसान यहां के नौजवान अगर किसान कभी इखटे हुए हैं और अपनी आवाज को बुलंद करना पड़ा होगा तो यहां के किसान इखटे होकर के अपनी आवाज बुलंद करकर के उस समय की हुकुमत को हिला के रख दिया मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में जो हालात हैं देश के जिन पस्षितियों से हम लोग गुजर रहे हैं जहां भारत सरकार और खाजकर भारती जनता पार्टी जिसकी सरकार दिल्ली में है एक-एक सरकारें जो चुनियों ही उनको परिशान कर रही है चाहे वो आपकी सरकार हो और चाहे आपके B.R.S. की पार्टी की सरकार हो जो सहोग और जो मदद और जो लोगतनत में समीन मिलना चाहिए वो सरकार समीन नहीं दे पा रही है समय शमय पर रुकावट कैसे पैता हो नेताओं को कैसे परिशान किया जाए उनके खिलाफ क्या साजिश की जाए उनके विपश्च के लोग जो उनके सामने खड़े होकर के सवाल पूस्ते है उनको किस सड़यन से उनको दबाया जाए उनकी छवी कैसे खराब की जाए चाहिए ये भार्ति जनता पार्टी की सोची समझिती रंडीत के तहत काम कर रहे है जो सद्शाएं हमें न्याए देना चाहती है जहां से हम न्याए पकार, न्याए के लिए पकार सकते है उन संसाओं को भी दवाब बनाने का काम अगर कोई कर रहा है तो भारती जन्ता पार्टी कर रही है अभी कली भारती जन्ता पार्टी की मीटिंग खतम हुई है और उन्होंने का कि चार सो दिन बाकी है हमें तो लगता था कि ये सरकार तो वो है जो दावा करती थी कि हटेगी नहीं अब तो वो सुए सुएकार कर रही है कि अब चार सो दिन है जो सरकार अपने दिन गिनने लगे जो सरकार अपने दिन बताने लगे समझ लो ये चार सो दिन बाद सरकार रुखने वाली नहीं है अब तो 399 दिन बचे है और जैसा कि भारती जनता पार्टी का समय समय पर जो बुनियादी मुत्ते हैं कि महंगाई कैसे कम हो गुरोजगारी कैसे कम हो हमारे लोग जो भारत शोड़ करके चले जा रहे हैं कुछ लोग तो अपनी खुशाली के लेग जा रहे हैं लेकिन बड़ी संक्या में लाखो लोग ऐसे हैं जो धन गौलत उनके पास है वो इस देश में रहना नहीं चाते क्यूंकि ये सरकार उनको रहना नहीं देना चाती इनके पास बुन्यादी ठोस मुद्धे जो किसान की जरुवत के वो नहीं पूरे कर रहे हैं आपको सब को याद होगा यही बीजेपी के लोगों ने कहा कि हम किसानों की आए दो हजार बाइस तक दो बुनी कर देंगे किसान की आमदनी दुगनी हो जाएगी हालां कि दो हजार तेश शुरू हो गया है लेकिन मुझे तो यह लगता है किसान की तकलीफ और परिशानी को देख करके इन भारती जनता पार्टी के लोगों का दो हजार बाइस सभी खतम नहीं होगा इनका बाइस खतम नहीं होगा तेईस आगिया चौबिस आजाएगा लेकिन भारती जनता पार्टी ने जो वादा किया था कि बाइस तक हम किसानों की आए दोगनी कर देंगे वो अभी दोगनी नहीं हुई है हमारा किसान तकलीफ और परिशानी में है उसको वादा तो कर रहे हैं लेकिन जो बुनियादी उसे मदद मिलनी चीए वो मदद नहीं मिल पारी है यह हमारा जो नौजवान देहाई देरा है यह नौकरी और रोजगार की तलाश में अपना भविस चौपट कर रहा है यह सरकार कोई ठोस कदम नहीं उठा पा रही आपका प्रदेश में तो सरकार है जहां मुख्यमंतरी काम कर रहे हैं लेकिन हम तो अपने प्रदेश में देखते हैं जहां पर बड़े प्यमाने पर बिरुजगारी है जैसे ही शुनाव आगया है इन्होंने इत्ते कर लिया है कि जगे जगे इन्वेस्टमेंट मीट करेंगे और इन्वेस्टमेंट मीट के बहाने लोगों को धोका देंगे यह प्रचार के माद्यम से धोका देना चाहते हैं वैसे तो समय समय पर देश के लोग और देश के जो नेता होते हैं वो G20 की अद्धेश्टा कर रहे हैं लेकिन इस बार इन्हें मौका मिला है अद्धेश्टा करने का मुझे लगता है के बल चुनाव के लिए इपरचार करेंगे उसमें कोई ठोस कादम नि उठाएंगे इसलिए आज जब हम इतनी बड़ी संख्या में लोगों के सामने खटे हुए हैं जहां मुझे लोगी लोग दिखाई दे रहें उनके सामने मैं कह सकता हूँ कि अगर तिलंगाना में सफाया हो रहा है बीजेबी का तो उत्त प्रदेश भी पीशे नहीं रहेगा आप अपने प्रदेश से हटाईए यूपी से हम लोग मिल करके उनको हटाने का काम करेंगे हम यूपी वाले यही जानते हैं कि जिनें प्रदान मंत्री बनना है वो उत्त प्रदेश जरूर आते हैं इसलिए आपने देखा होगा गुजरास से उत्त प्रदेश आए अगर गुजरास से प्रदान मंत्री बन सकते होते हैं तो शायद गुजरास वो नहीं छोड़ते लेकिन उत्त प्रदेश के साथ जो धोका हुआ है उसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं मा गंगा हमारी पूजा का हमारी आस्ता का हमारी संस्किती की अस्थान है एक पानी का जहाद चला करके विलास्ता का जहाद चला करके नजाने क्या सब ने दिखा रही है सरकार और जिस मा गंगा को साफ हो जाना चाहिए था मागंगा वैसी की वैसी है नदी साफ नहीं है नदी को साफ नहीं कर पाए मुझे खुशी है जब मैं मुख्यमंत्री था उस समय आपके मुख्यमंत्री जी ने एक फैसा लिया था कि यहां पर किसानों के खेट तक और घरों में पानी पीने का कैसे इंतजाम किया जाए वो जो इंटिकेडिर इंटिकेशन सिस्टम का आपने शुरुआत की मैं आपको बढ़ाई देता हूँ और जंता को भी बढ़ाई देता हूँ उनका धन्यवाद देता हूँ कि आपके प्रदेश से शुरुई योजना जहां पर खेट को पानी घर में पानी का इंतजाम किया वही तो भारत सरकार नकल कर रही है जो आज भारत सरकार नकल कर रही है वो कई न कई आपकी देन है जिस सरकार ने एक उधारन पेश किया हो उन्होंने केबर इरिगेशन में और भी शेत्रों में मैं ऐसे सरकार के लोग को बढ़ाई देता हूँ खासकर मुख्यवन्तिजी को बढ़ाई देता हूँ उन्होंने बताया कि कैसे संबैधानिक संस्थाओं का छरण किया जा रहा कैसे दबाव बनाया जा रहा कैसे जो लोगतांत्रिक तरीके से सरकारे चुनी गई है उनका अपमान किया जा रहा है लेकिन वक्त आ गया है उन्होंने कहा कि तेलंगाना के लोग यहां पे पीजेपी को हराए बाकी काम उत्तर प्रदेश कर देगा देखते हैं कि भीरिण से खुसोकर अखलेस यादवने जो वायदा किया है उस वायदे को पूरा करने में वो यूपी में कितना सफल हो पाते हैं को बता दे कि जो तीन ने था विपक्ष को एक जुट करने में लगे हैं उन में से एक है मम्ता बनर्जी दूसरे हैं नितीस कुमार और तीसरे हैं के सियार याने की तिलंगाना के मुख्यमंत्रे के चंसेकर रा बहुत सिद्दत से वो लगे हुए हैं और बीजेपी को चाहते हैं लेकिन कुछ दलों से उन्हें दिक्कत है और वो उन्नेताओं में स्तामिल है जिने की राहुल गांधी ने कस्मीर में होने वाले अपने यात्रा के समापन में नहीं बुलाया है रहे नबे खबर देखते रहे इन खबर ठैंक्यू